अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? यहाँ अभी शाम का टाइम है और मैं बनाने जा रही हूँ डिनर। तो मैं डिनर में क्या बनाऊँगी वो आप लोग के साथ में शेयर करूँगी। और वैसे तो मुझे जल्दी ही चालू करना था, मगर मैं आज ज़रा काम से बाहर चली गई थी, इसके लिए मैं अभी आई हूँ। तो बस आके मैं थोड़ी सी चाय बना के पीऊँ और बस आप लोग से मैं बात करने खड़ी हो गई। बोली चलो अभी बना लेती हूँ तो मेरा ब्लॉग बन जाएगा, वरना फिर आज मतलब ऐसा हो जाएगा फिर मैं नहीं बना पाऊँगी। तो बोली चलो बना लेते हैं अभी। तो मैं किस काम से गई थी वो आप लोग को बहुत जल्द मालूम पड़ जाएगा। दुआ करो जिस काम से मैं भाग रही दौड़ रही हूँ वो मेरा काम हो जाए, फिर मैं बहुत जल्दी आप लोग को बताऊँगी मैं किस काम से दौड़ रही थी। तो बस क्या करे, करना पड़ता है, अगर नहीं करे तो कैसा चलेगा। अब मेरे घर में कोई है ही नहीं करने वाला, जो कुछ हम है मैं ही हूँ, क्योंकि मेरे जो लड़के लोग हैं वो दिन भर काम पे रहते हैं, तो उनको तो ऐसा नहीं कि काम मतलब बंद करा के मैं ये सब काम में लगा दूँ। तो जो करना रहता मुझे ही करना रहता, क्योंकि घर की बड़ी मैं हूँ और जो कुछ है मैं ही हूँ, आप समझ सकते हैं, तो मुझे ही करना पड़ता है। तो बस दुआ करना जो काम के लिए मैं जा रही हूँ वो काम मेरा हो जाए। और आप देख सकते हैं मेरा घर का हाल, पूरे घर में आज देखो मैं दिखाती हूँ, सब कपड़े वगैरह सब ऐसे ही टंगे रह गए। और ये देखिए सब कुछ भी काम नहीं हो पाया। हाँ, खाली बर्तन वगैरह सबा ने धो ली थी क्योंकि खाना वाना खाए थे और किचन उचन साफ़ कर ली थी, बाकी सब काम ऐसे ही पड़ा रह गया। अभी मैं आई हूँ तो अभी मैं पहले सबसे पहले खाना बना लूँगी, उसके बाद मुझे कपड़े घड़ी करना है, फिर जो भी काम है मैं कर लूँगी। तो चलिए मैं फटाफट चालू करती हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाता है और फिर मुझे थोड़ा थोड़ा करके आप लोग को दिखाना पड़ता है। तो चलिए मैं चालू करती हूँ फटाफट।
तो चलिए यहाँ पे मैं आप लोग को बता देती हूँ कि यहाँ मैंने पहले से ही तैयारी करके रख ली थी। जैसे आप देख रहे होंगे मैंने गैस का चूल्हा नीचे रख ली और सारा सामान भी मैंने रेडी करके रखी थी। बस आप लोग के साथ ही शेयर करना है, इसके लिए मैंने यहाँ वीडियो चालू करके बता रही हूँ। और यहाँ पे सोहेल साहब बैठे हैं और बस ये लोग बातें कर रहे हैं और मैं फ़टाफट अभी अपना खाना बना लेती हूँ। आप लोग के साथ में छोटी सी रेसिपी शेयर करूँगी और उम्मीद करती हूँ आप लोग को अच्छी लगेगी। तो वैसे तो मैं आप लोग को ज़्यादा करके सब्ज़ी वगैरह का ही ब्लॉग डालती हूँ, लेकिन मैं आज सोची चलो चिकन का ही आप लोग को बता देती हूँ। और मैं जिस तरह बनाती हूँ बस मैं उसी तरह ही बताऊँगी। आप लोग शायद मेरी तरह नहीं बनाते होगे, अलग बनाते होगे, लेकिन मैं जैसे बनाती हूँ वो आप लोग को मैं बता दे रही हूँ। तो यहाँ मैं सबसे पहले तेल ले ली हूँ जिसे मैं गरम कर लेती हूँ और उसमें मैं खड़े मसाले डालूँगी। और तो मैं आप लोग को बता देती हूँ, खड़े मसाले ज़ीरा और अपने सॉरी ज़ीरा और तेज़पत्ता डालूँगी और कुछ नहीं डालूँगी। और उसके बाद मैं कांदा डाल दूँगी। कांदा मैं लाल कर लूँगी, ज़्यादा भी लाल नहीं मतलब ब्राउन थोड़ा अच्छा होए तक ही करना है हमें। और यहाँ पे मैंने मसाला पहले से ही बना के रख ली थी तो आप लोग को बता देती हूँ मैंने मसाले में क्या क्या पीसी हूँ। तो मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, कांदा और हरी मिर्ची पीसी हूँ, क्योंकि थोड़ा हम लोग तिक्का खाते हैं, ज़रा चटपटा रहता है तो ज़रा अच्छा लगता है खाने में तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ले ली थी मिर्ची। और यहाँ पे मैंने टमाटर भी मैंने कट करके रख ली हूँ। वैसे तो मैं इस सालन में कभी भी चिकन के सालन में टमाटर बहुत कम यूज़ करती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लगता है और मेरे बच्चे लोग भी नहीं खाते, लेकिन थोड़ा तो बनता ही है। तो मैंने यहाँ पे कांदे लाल कर ली हूँ। अब मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दी हूँ और इसे मैं अच्छी तरह से भूंज लूँगी ताकि उसका जो कच्चापन कच्चापन है वो निकल जाए। <clears throat> Sorry हाँ। और यहाँ पे मैंने आधा किलो चिकन ले ली जो मैंने अच्छी तरह से इसको वॉश करके रखी थी तो मैं इसको ऐड कर देती हूँ और इसको अदरक लहसुन के साथ में अच्छी तरह से मैं थोड़ी देर के लिए भूंज लूँगी ताकि हमारा चिकन भी अच्छी तरह से भुन जाए और मसाला भी। तो बस जैसे भी मैं बनाती हूँ आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो आप लोग कैसा बनाते हैं मुझे ज़रूर बताना। आप मेरी तरह बनाते हो या फिर आप अपने स्टाइल से बनाते हो मुझे ज़रूर बताते रहना। तो बस यहाँ पे जब चिकन भी अच्छी तरह से भूंज गया था तो मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दी और टमाटर डालने के बाद मैं इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और गरम मसाला बस यही इस्तेमाल करती हूँ। और थोड़ा सा मैं कलर के लिए लाल कश्मीरी मिर्ची थोड़ा सा ऐड कर दी। तो क्या थोड़ा मतलब लाल अच्छा लगता है, सालन वगैरह होता है तो अच्छा लगता है। तो और मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दी। तो बस अभी यहाँ मैं इसे दो मिनट तक चला चला के भूंज लूँगी और इसमें मैं पानी वगैरह नहीं डालूँगी, इसे ढक के पकने के लिए रख दूँगी धीमी आंच में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा मसाला वगैरह सब अच्छी तरह से भुंज गया है और मैंने पानी भी नहीं डाली थी क्योंकि जो हमारा चिकन था और जो टमाटर था उसी से हमारा मसाला भी अच्छी तरह से हो गया है मतलब भुंज गया है। तो इसमें मैं आलू ऐड कर दूँगी। वैसे मेरा कोई आइडिया नहीं था आलू डालने का, लेकिन बच्चे लोग ने बोले, अम्मी आलू भी डाल देना। तो मैं थोड़ा सा बाजू में काट के रख ली थी। तो मैं बोली, चलो बच्चों के लिए मैं थोड़े से आलू डाल देती हूँ। तो ये ज़्यादा नहीं है, सिर्फ़ ये तीन आलू मीडियम साइज़ के हैं तो वही मैंने कट करके रख ली थी। अभी मैं उसे भी पका लूँगी।
तो बस यहाँ पे मेरा जिस तरह मैं बनाती हूँ वही आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। आपको कैसा लगता है मुझे ज़रूर बताया करें। आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद आती है कि नहीं आती वो भी आप मुझे बता सकते। अगर कोई गलती हो जाए, कोई मिस्टेक हो जाए, वो आप मुझे कमेंट में बता दिया करें ताकि मैं अपनी गलती सुधारने की कोशिश करूँ। और यहाँ पे मेरे पास दही थी तो मैंने इसमें दही भी ऐड कर दी, क्योंकि दही ऐड करने से मुझे बड़ा अच्छा कलर लगता है और उसका स्वाद भी बड़ा अच्छा लगता है। तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह यहाँ पे मेरा अच्छी तरह से सालन पक गया है, चिकन का सालन, यानी कि चिकन आलू का सालन। और जैसा मुझे चाहिए था बिल्कुल वैसे ही पका है और आलू वगैरह भी अच्छी तरह से गल गए। तो बस अभी मेरा यहाँ पे जो भी मेरा सालन था तैयार हो गया है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया ऐड कर दूँगी और मुझे और कुछ भी नहीं डालने की ज़रूरत है और मैं इसे बंद करके रख दूँगी, क्योंकि ये हमारा दो टाइम का है, लेकिन हम, मैं इसमें पानी वगैरह नहीं इस्तेमाल करूँगी। थोड़ा मतलब बच्चे लोग थोड़ा ही खाते हैं, इसके लिए अब मैं इसे ज़्यादा पतला नहीं करूँगी, थोड़ा ही सही मगर अच्छा खाना चाहिए। तो बस ये मैंने अभी बाजू में रख दी और यहाँ मैंने चावल पका ली थी।
तो चलिए यहाँ मेरा खाना पक गया है, जैसे मैं आप लोग को बोल रही थी। तो आज मैंने बनाई थी चिकन आलू का सालन और रोटी चावल, जो मैं आप लोग को बता चुकी हूँ। तो मैं बैठी थी बनाने के लिए आठ बजे और बज रहे हैं साढ़े नौ। हाँ साढ़े नौ हाँ साढ़े नौ से थोड़ा सा ज़्यादा ही है, इतना टाइम हुआ तो इतना मुझे फटाफट करना पड़ा। और अभी मैं थोड़ा पाँच दस मिनट थोड़ा आराम करती हूँ, उसके बाद फिर फटाफट जो भी कपड़े है घड़ी करके फिर जो भी काम है करके फारिग हो जाती हूँ। तो चलिए फिर मैं आज ये छोटा सा ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर करी हूँ। आप लोग को कैसा लगा मुझे बताना, अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब कभी नहीं भूलना करने। और यहाँ पे कौन कौन बैठा मैं आप लोग को बता देती हूँ। यहाँ बहुत बड़े बड़े लोग बैठे हैं, जैसे कि ये सैफ है <laughs> इसको तो जानते हैं आप, ये सोयल सैफ, हाय करो, दोनों बैठे हुए हैं। और आप देख सकते हैं ये क्यों ऐसा बैठा है, क्योंकि इसके पैर पे वापस से पट्टी लग गई है। क्यों इसलिए लगी है क्योंकि डॉक्टर जब इसको बुलाया था चेक करने के लिए कि ठीक है कि नहीं, तो इसे चला रहे थे, लेकिन ये मतलब चल रहा था लेकिन अटक अटक जा रहा था, जैसे कि जिस तरह हम चलते हैं ना उस तरह से नहीं चल पा रहा था। तो थोड़ा सा तो उसे ऐसे डाउट हुआ कि ये क्यों नहीं चल रहा, घबरा रहा है, तो उसको वापस से उसने पट्टी बांधा। वैसे बोला अल्हम्दुलिल्लाह सब अच्छा है, फिर भी इसके लिए पट्टी लगा दिया है कि इसको थोड़ी हिम्मत आएगी और अगर इसको ऐसा डर है वो निकल जाएगा इससे कि ये बंधा रहेगा, तो इसको मतलब आ, मतलब बेफिक्री से चल सकता है, इस वजह से बना है। और अभी हम लोग को उसने बोला है दस दिन के बाद आके दिखाना तो ये पट्टी भी खोल देगा और इंशाल्लाह ये चलने भी लगेगा। तो चलता तो है डेली, अभी इसको हम लोग चला रहे हैं तो चलता पहले जैसा नहीं कि कंधे पे हाथ रख के चलाना पड़ता था या फिर वो लंगड़ी करके बाथरूम तक जाता था तो वैसा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। थोड़ा तो सहारा करना ही पड़ेगा, लेकिन पहले से अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है और चलता भी है, मगर उस तरह से नहीं चलता जैसे वो पहले ही चलता था। तो क्या है, अभी रिस्क ले नहीं सकते, जैसे भी डॉक्टर बोले वैसा हमें करना पड़ेगा। तो बाकी का हड्डी वगैरह तो अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, बस ये है कि इसकी जो डर है वो डर के वजह से वो चल नहीं पा रहा है। उसको थोड़ा ऐसा लगता है कि मैं गिर ना जाऊँ। और डॉक्टर ने मुझे पहले ही बोला था जब पट्टी खुलेगी उसे चलाना, लेकिन मैं बोलते ना माँ का दिल बहुत नरम होता है। <laughs> तो मैं बच्चे ज़रा सा भी हिचकिचा जाता था तो मैं नहीं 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 चलाओ रहने दो, थोड़ा बिठाओ, ऐसा कर करके इसको बहुत कम चलाई हूँ, जिस वजह से वो डरने लगा है। लेकिन अभी माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है और इंशाल्लाह दस दिन के बाद जब हम लोग जाएंगे तो इंशाल्लाह ये खुद चल के आएगा हम लोग के साथ। तो चलिए तो चलिए ये लोग देखिए, ये मैं यहाँ बात कर रही हूँ और ये दोनों की मस्तियाँ चालू है, जैसे मैं आप लोग को बोलती हूँ। ये देखो दोनों टकले बैठे हुए हैं। <laughs> कैसे लग रहे ना दोनों की दोनों।
गाइस।
हाँ अच्छे हो, मैं बोलूँ बहुत अच्छे हो। तो चलिए फिर यहाँ पे मैं अभी अपनी वीडियो का एंड करती हूँ, फिर आप लोग से मिलती हूँ कल इंशाल्लाह कोई अच्छे ब्लॉग के साथ। और आप दुआ ज़रूर करना उस काम के लिए जो मैं बोल रही हूँ, हुआ तो आप लोग के साथ शेयर करूँगी, आप लोग को भी अच्छा लगेगा। तो चलिए फिर मैं रखती हूँ, अल्लाह हाफिज़।